आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी कि घर पर बाज़ार जैसी sugar candy कैसे बनाएं, वो भी बिना किसी मशीन के, सिर्फ हाथों से, बहुत ही कम Ingredients में। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले तो एक भारी तली का भिगोना ले लूँगी मैं यहाँ पे। अब यहाँ पे ले रही हूँ मैं एक कटोरी चीनी, आप कप कटोरी कोई भी सेट कर लें। अब इसके बाद आधी कटोरी लूँगी मैं पानी। जिस कटोरी से हमने भर के चीनी ली है तो हम उसी कटोरी से यहाँ पे आधी कटोरी पानी लेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम रखा है। अब इसको चलाते रहेंगे। sugar candy बनाते समय सिर्फ इस बात का खास ध्यान रखें कि जिस भी बर्तन में आप अपनी sugar candy बना रहे हैं वो भारी तली का हो, चाहे वो भिगोना हो या कढ़ाई हो या कोई भी फ्राई पैन या उससे अलग कोई भी बर्तन हो, तो भारी तली का होना चाहिए। चीनी हमारी मेल्ट होनी स्टार्ट हो गई है। इसको अभी भी हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। चीनी बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, घुल गई है बहुत ही अच्छे से। और देख सकते हैं जो हमारी ये चीनी की चाशनी बनके रेडी हो गई है। लेकिन ये अभी कंप्लीट नहीं है, अभी हमें इसको और पकाना है। जब चीनी अच्छे से घुल जाए पानी में और अच्छे से ये उबल जाए तो अब इसके बाद डाल देंगे हम यहाँ पे दो चम्मच नींबू का रस। नींबू के रस की बहुत ही अहम भूमिका होती है sugar candy बनाने में, तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि अगर आप इसको नहीं डालेंगे तो क्या होगा कि जैसे जैसे चाशनी पकेगी, गाढ़ी होगी तो थोड़ी जमनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये जो नींबू है ये क्रिस्टल नहीं बनने देते हैं चीनी के चाशनी में। तो देख सकते हैं चाशनी हमारी काफ़ी यहाँ पे गाढ़ी हो गई है। तो एक बार इसको चेक कर लेते हैं। तो मैंने एक बाउल में यहाँ पे पानी ले लिया है, तो कुछ बूंदे मैं इसमें डाल के एक बार चेक करूँगी। तो पानी हमारा ये ठंडा है और जैसे ही मैंने इसमें गर्म ये चाशनी की बूंदें डाली तो देख सकते हैं कैसी ये इकट्ठी हो चुकी हैं। शुगर सिरप हमारी कंप्लीट है या नहीं तो इसकी एक पहचान बताती हूँ। तो जिस तरीके से मैं इसको हाथों से ऐसे स्ट्रेचेबल कर रही हूँ तो देखिए एकदम ये परफेक्ट है। तो हो गई ना ये स्ट्रेचेबल, तो यही इसकी पहचान है एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी की। तो देखिए कैसे मैं गोला सा बना रही हूँ, तो इसका गोला सा बनना स्टार्ट हो गया है। तो चलिए गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले ली है, आप कोई भी बर्तन ले ले। इस चाशनी को ठंडा करने के लिए तो सबसे पहले तो इसमें थोड़ा सा मैं घी लगा लूँगी। आप चाहें तो इसमें रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हैं, ताकि जो ये हमारी चीनी की चाशनी है ये चिपके ना।
तो जो ये हमारा शुगर सिरप बन के तैयार हुआ है, इसको निकाल देते हैं। अभी ये यहाँ पे गर्म है तो हमें इसको ठंडा करना है। तो इस तरीके से मैं इसको चलाती रहूँगी। तो आप देखिए जैसे जैसे मैं इसको ऐसे चला रही हूँ, हिला रही हूँ चारों साइड से ऐसे, तो ये ठंडी हो जाएगी बहुत ही जल्दी से और काफ़ी गाढ़ी भी हो जाएगी। प्लेट के जो किनारे हैं उनको छोड़ने लगेगी। तो अभी तो ये फैल रही है, जैसे ठंडी होगी तो धीरे धीरे ये इकट्ठी होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो तब तक ही हमें इसको चलाते रहना है। दो मिनट बाद ही देख सकते हैं कि ये चीनी की चाशनी हमारी काफ़ी ठंडी हो गई है। तो मैं इसमें से दो प्लेट में थोड़ा थोड़ा बैटर निकाल के अलग कर लूँगी। एक प्लेट में मैं थोड़ी सी ग्रीन फूड कलर डाल दूँगी यहाँ पे। अब इसको मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इन प्लेट में भी घी लगाया है पहले से ही, ताकि ये बैटर चिपके ना। तो मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा कलर कम है तो कुछ बूंदे और डालूँगी मैं। जिस भी कलर में आपको अपनी ये sugar candy बनानी है बना सकते हैं, चाहे वो पिंक कलर की हो, रेड कलर की, ग्रीन कलर की, जो भी आपको पसंद हो sugar candy का कलर। तो यहाँ पे अब मैंने दूसरी प्लेट को ले लिया है। अब इसमें ऐड करूँगी मैं कुछ बूंदें येलो कलर की। इसको भी मिक्स कर लेंगे। तो घी लगाया है तो बिल्कुल भी चिपका नहीं है बैटर। तो चलिए इनको साइड में रख लेते हैं। अब इसके बाद जो मैंने थोड़ा सा बैटर बचा के रखा था बिना फूड कलर का, तो अब हम इसको स्ट्रेचेबल करेंगे ऐसे। तो ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपकी एकदम परफेक्ट बनेगी sugar candy. तो बहुत ही मज़े से आप इस candy को बना सकते हैं घर पे, बहुत ही इजीली। तो आपको यहाँ पे आज बहुत ही खुशी महसूस होने वाली है कि आप घर पे ऐसे आसानी से बाज़ार जैसी sugar candy बना सकते हैं। बस इसको ऐसे खींचते जाएं, फोल्ड करते जाएं, तभी ये एकदम देखिए शाइनी सा बनेगा आपका बैटर। तो एक बार मैं इसकी शाइनिंग दिखा देती हूँ, कितना चमकीला ये हमारा शुगर सिरप यहाँ पे बन के तैयार है। अब इसके बाद मैं ग्रीन फूड कलर जिसमें हमने ऐड किया था, अब इसको भी सेम ऐसे ही हम स्ट्रेचेबल बना लेंगे। ऐसे स्ट्रेच करती रहूँगी, फोल्ड करती रहूँगी। हम इस बैटर को जितना भी खींचेंगे, फोल्ड करते जाएंगे, उतनी ही शाइनी बनेगी हमारी candy.
बस फोल्ड करते जाएं, इसको खींचते जाएं, तो बहुत ही आसान है। तो चलिए इसको मैं थोड़ा सा हाथों से ऐसे लंबा सा कर लेती हूँ। तो चलिए ये बन के रेडी है। अब दूसरा कलर ले लेंगे यहाँ पे, ये मैंने येलो कलर ले लिया है। इसको भी हम सेम पहले जैसे प्रोसेस से खींचते जाएंगे, फोल्ड करते जाएंगे। तो ऐसे ही बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसको भी मैं थोड़ा सा हाथों से सेम ऐसे ही थोड़ा लंबा सा कर लेती हूँ। तो चलिए अब मैंने जो पहले बिना फूड कलर ऐड किए जो बैटर लिया था तो उसको मैं थोड़ा बड़ा सा कर लेती हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा क्वांटिटी में है। जितना मैंने इसको खींचा है, फोल्ड किया है, तो आप इसका कलर देख सकते हैं, एकदम ये वाइट कलर में हो गया है। तो इसको मैं बेलन से थोड़ा सा फ्लैट कर लूँगी, बड़ा सा कर लेंगे इसको। अब इसके ऊपर जो हमने पट्टियाँ बना के तैयार की थी येलो कलर की और ग्रीन कलर की, इन दोनों को इसके ऊपर सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी तिरंगा ये candy बनके तैयार होंगी आज। तो मैं बेलन से इनको थोड़ा सा फ्लैट कर लूँगी सभी को। अब हाथों से इसको उठाऊंगी और ऐसे मैं घुमाते जाऊंगी। जितना ज़्यादा आप इसको घुमाएंगे तो उतनी ही लाइट कलर में आपकी ये candy बनेगी। अगर इसको कम फोल्ड करेंगे, कम ऐसे घुमाएंगे तो उतने ही डार्क कलर में आपकी candy बनेगी। तो वो आप पर डिपेंड है जिस तरह के भी आपको अपनी candy यहाँ पे बनानी है। तो देख सकते हैं हाथों से मैं फोल्ड करती जा रही हूँ इसको और कितनी आसानी से ये बैटर हमारा फोल्ड हो रहा है यहाँ पे। अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है ये बैटर तो थोड़ी देर आप इसको पंखे के नीचे भी थोड़ा सा इसको सुखा सकते हैं। तो चलिए मैं इसको ऐसे फोल्ड करती जाऊंगी और ऐसे घुमाती जाऊंगी। जितना ज़्यादा फोल्ड करेंगे उतना ही हल्का कलर हो जाएगा आपकी candy का। तो देख सकते हैं पहले कितना डार्क कलर था, अब कितना लाइट हो गया है। तो वो आप पे डिपेंड है, जैसे भी आपको अपनी candy का यहाँ पे कलर रखना है, डार्क हल्का। तो चलिए अब चाकू से मैं इसके छोटे-छोटे पीस कट करके रख लेती हूँ यहाँ पे, क्योंकि मुझे यहाँ पे sugar candy बनानी है। अगर आपको लॉलीपॉप बनानी है तो कोई भी स्टिक ले लें, उस पर इसको चिपका लें हाथों से प्रेस करके, तो बहुत ही आसानी से आपकी लॉलीपॉप भी बनके तैयार हो जाएंगी। तो चलिए यहाँ पे बनके तैयार है मेरी sugar candy.